Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Screaming Frog का हम लोगों का कोर्स चल रहा है और अब हम लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज को समझना है विच इज बेसिकली मोड। तो जब भी आप Screaming Frog के ऊपर आएंगे आपको यहाँ पर चार मोड जो है वो दिखाई देंगे। एक तो होता है स्पाइडर मोड जो बाय डिफॉल्ट आपका मोड होता है। अब इसमें क्या होगा, आपको यहाँ पर जो यूआरएल है वो मेंशन करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि किस तरीके से आप अपने यूआरएल को क्रॉल कराना चाहते हैं और उसके बाद आपको स्टार्ट कर देना है और क्रॉलिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी और बाकी की जो इनसाइट्स रिपोर्ट्स हैं आपके सामने आ जाएगी। तो ये एक बाय डिफॉल्ट मोड होता है। सेकंड जो मोड होता है काफी इंटरेस्टिंग मोड है, दैट इज बेसिकली लिस्ट। अब जैसे नाम से पता चल रहा है, जैसे ही मैंने लिस्ट मोड यहां पर किया, आप क्या देख रहे हो कि यहां पर जो यूआरएल डालने का आपको ऑप्शन दिख रहा था वो गायब हो गया। मतलब इस मोड के अंदर आप यूआरएल नहीं पेस्ट कर सकते, यहां पर आपको यूआरएल्स को अपलोड करना होगा। आप मैनुअली कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं या किसी एक्सएमएल साइट मैप फाइल के थ्रू जो यूआरएल्स हैं उनको अपलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मैनुअली पे जाऊं तो मैं यूआरएल्स को किस तरीके से अपलोड करूंगा, मैं यूआरएल्स को इस तरीके से अपलोड कर सकता हूं और मैं इसको नेक्स्ट करूंगा। अब यहां पर आप देखो प्रोसेस्ड वन यूआरएल हो गया, मैं इसको ओके के ऊपर क्लिक करूंगा। अब यहां पर क्रॉलिंग स्टार्ट हो रही है और मेरा केवल एक ही यूआरएल जो है वो यहां पर क्रॉल होगा। अब बहुत ध्यान से समझिए, अगर मैं इमेजेस के ऊपर आप जा रहा हूं तो आप देख सकते हैं इस वाले यूआरएल से रिलेटेड मेरे को कोई भी इमेजेस जो है वो नहीं दिखाई देंगी। कैनोनिकल मेरे को दिखाई दे रहा है, पेजिनेशन अगर होगा तो वो मेरे को दिखाई देगा, बट इमेजेस अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको इमेजेस नहीं दिखाई देंगी। इसी तरीके से इस पेज के ऊपर जो डिफरेंट डिफरेंट लिंक्स वगैरह होंगे उनको भी Screaming Frog का क्रॉलर क्रॉल नहीं करने वाला है। मतलब कि लिस्ट मोड में क्या होता है कि जो यूआरएल्स आप यहां पर अपलोड करेंगे केवल और केवल उन्हीं यूआरएल्स को क्रॉल किया जाएगा। तो काफी लेजर टारगेटेड क्रॉलिंग होती है ये, इसको आप इस तरीके से समझिए। तो कई बार आप जब बहुत बड़ी वेबसाइट्स के ऊपर काम कर रहे होते हैं और आपको चाहिए होता है कि आप एक लिमिटेड सेट ऑफ यूआरएल्स की केवल एनालिसिस करना चाहते हैं, उसकी केवल क्रॉलिंग करना चाहते हैं, उस पर्टिकुलर सिनेरियो में आप इस टाइप के जो ऑप्शंस हैं उनको यूज करते हैं। तो ये हमारा सेकेंड मोड हो गया, आई बिलीव क्लियर हो गया होगा आपको। थर्ड मोड अगेन बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अब यहां पर जब मैं मोड पे जाता हूं विच इज बेसिकली एसईआरपी। अब एसईआरपीज में क्या होते हैं, अगर मैं सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस की बात करूं तो यूआरएल होता है, टाइटल्स होते हैं, डिस्क्रिप्शंस होते हैं। अब एक सिनेरियो मान के चलते हैं कि मान के चलते हैं कि आप किसी वेबसाइट का एनालिसिस कर रहे थे, आप यहां पर गए स्पाइडर वाले मोड में, आपने वेबसाइट यहां पर मेंशन करी, एनालिसिस करी, पेज टाइटल्स, पेज डिस्क्रिप्शंस और यूआरएल्स आपको यहां पर मिले, आपने उनको डाउनलोड किया। अब आप, आप फर्दर उसके अंदर जो कुछ चेंजेस हैं वो करना चाहते हैं। अब उन चेंजेस को करने के बाद वो एक फॉर्मेट में आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे। मान लिया आपके पास सीएसवी फॉर्मेट में है या एक्सएलएस फॉर्मेट में आपके पास अवेलेबल है, यूआरएल अवेलेबल है, टाइटल अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है। अब आप क्या करेंगे, इस मोड पे आने के बाद उसको यहां पर अपलोड करेंगे। वो जो आपकी फाइल होगी उसको आपको अपलोड करना होगा। फॉर्मेट मैं आपको यहां पर दिखा दूंगा, वैसे नॉर्मल फॉर्मेट है, यूआरएल आपको मेंशन करना है, फिर टाइटल आपको मेंशन करना है, फिर डिस्क्रिप्शन आपको मेंशन करना है और उसको अपलोड कर देना है। तो उसको अपलोड करने से जो आपके पेज टाइटल्स और जो आपके मेटा डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे, राइट। एड्रेस हो जाएगा, टाइटल हो जाएंगे और डिस्क्रिप्शन यहाँ पर शो हो जाएंगे। और उसका जो प्रीव्यू है, जो SERP स्निपेट देखिए नीचे यहाँ पर दिख रहा होगा छोटा सा आपको, SERP स्निपेट में उसका प्रीव्यू भी जो है वो दिखाई देगा। अच्छा, ये ऑप्शन इन्होंने क्यों दिया है कि जैसे आपने जो list of existing titles and description download किए, उसके बाद आपने उसमें कुछ फर्दर चेंजेस किए, now you want to see कुछ फिल्टर्स वगैरह लगा कर कि कोई टाइटल मिसिंग तो नहीं है, टाइटल की लेंथ कितनी है, उसका पिक्सल कितना है, टाइटल डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड जो भी बेसिक आपको ऑडिट करने हैं, उसके लिए इस टूल में तो आपको उसको अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जब आप इस मोड में जाते हैं, जो थर्ड वाला मोड मैंने बताया SRP वाला मोड, तो इस मोड में ऐसा नहीं है कि आपकी वेबसाइट के ऊपर टाइटल्स एंड डिस्क्रिप्शंस लाइव होने चाहिए तभी वो क्रॉल कर पाएगा। अगर एज एन फाइल आपके पास है, ऑफलाइन फाइल की तरीके से अगर आपके पास है, उसको भी अपलोड करके आप बहुत सारी एनालिसिस जो है वो कर सकते हैं। क्लियर हुआ कि थर्ड मोड का मतलब क्या है। अब आ जाते हैं एक और लास्ट मोड के ऊपर, वो भी काफी इंटरेस्टिंग मोड है, कंपेयर वाला मोड। बट ये फीचर आपको ना पेड के अंदर मिलती है। अब जैसे ही मैं यहाँ पर कंपेयर के ऊपर क्लिक करता हूं, यहाँ पर आपको दो चीजें दिख रही हैं, एक तो करंट में सेलेक्ट क्रॉल आपको दिख रहा है और एक प्रीवियस में सेलेक्ट क्रॉल दिख रहा है। अब मान के चलते हैं दो चार दिन पहले आपने अपनी वेबसाइट की क्रॉलिंग कराई थी, उसके बाद दो चार दिन के बाद जो है वो वापस आपने अपनी वेबसाइट पे बहुत सारे चेंजेस करे और उसके बाद वापस आप क्रॉल कराने जा रहे हैं। तो एक कंपैरिजन आप देखना चाहेंगे जो पहले क्रॉलिंग हुई थी उसमें और जो अभी क्रॉलिंग हुई उनमें क्या डिफरेंस है, तो वो ये वाला मोड आपको क्लियरिटी देगा, कंपैरिजन वाला मोड, कि क्या डिफरेंस है। अब इसके लिए जो पहले की क्रॉल वाली फाइल है उनको आपको सेव करके बेसिकली रखना पड़ेगा और उसके बाद जो आपको करंट क्रॉल है वो आपको करवाना पड़ेगा, तब जाके कंपैरिजन हो पाएगा। तो ये कुछ Modes आपको Screaming Frog tool के अंदर देखने को मिलते हैं, जो जब आप बहुत ही डीपर एनालिसिस कर रहे होंगे तब इन सब चीजों की आपको जरूरत होगी। वैसे पता तो होना ही चाहिए क्योंकि हम लोग Screaming Frog को बहुत इन डेप्थ जो है वो पढ़ रहे हैं। Thank you guys.